इन कलाव इन कलाव हमारे बीश में देव भूमी में राज रिती को नहीं दिशा दिखाने वाले माननी अर्विंद केजरिवाल जी पहुंच चुके हैं एक बदलाओ की रहर लेकर सबसे बहले माईन का देव भूमी में आद बन पाओ देव भूमी के सबी लोगों की और से तहे दिल से स्वागत करता हूँ तो सबसे बहले हमारे यहां की विशेश पहचान रखने वाले हमारे गद्दी समुदाई की और से इनका स्वागत स्वागत किया जा रहा है धन्यबाद यह सिप्पी सेबदल कमिटी की और से यह यहां की हमारे स्थानिया और अब और अब मेरा अगरे रहेगा मानिया राकेश चौदी जी से क्योंकि कांग्रा जो है वो दे भूमी है दे भूमी के साथ कांग्राब को शक्ती भीटों के नाम से जाना जाता है और हिमाचल पृथेश के विजे अभियान की शुरॐाद माता के आशिरॐवाद के साथ आप सम्मेरा के बीच में मानिया केग्री निवाजी को सम्मानीद करते हुए और हिमाचली तोपी वा शौल के साथ क्योंकि माननी है हमारी परंपरा है हिमाचल में तोपी हमारी शान है हमारी जान है और अब प्रेजेश्वरी माता के पुजारियों की और से मा का अश्रवाद माननी अर्विंट केजिन वाई जी को भी और ये शापूर मंदर की और से स्वागत के रूम में उन्हें ये खुबसूरत सी एक यादगार मान ये हमारे जो प्रवारी है चुना प्रवारी स्टेंदर जैन धी को भी माता की चुनरी और अब कांग्रा ब्रजेश्वरी मंदर से मा का अशिर्वाद आया है इस पतलाव के लिए आम आदमी बार्टी जो जन्ता की आवाज बन चुकी है इनके इस अभ्यान को नजर न लगे मा का अशिर्वाद हमेशा बना रहे इसी कांग्रा के साथ धन्यवाद महदे क्रिपया आप सभी लोग अपने पने स्थान पर बैठ जाएं पूरे हिमाचर के रंग में रंगे के जरिवाद एक बदलाओ की नहीं बयार लेकर हम लोगों के बीच और अब हमारे चुनाब प्रभारी माननिय मंत्री स्तेंदर जैन जी को भी माधा रानी का आशिर्वाद धन्यवाद महोदे करिपे आप अपना स्थान ग्रहन करे तो लीजिएगा सब्सक्राइब हमारे धौलाधार की संस्कृति को हम माननिय अर्विन केजरिवादी के समक्ष प्रस्तूत करना चाहते हैं जो यहां की पहचान है जिहां एक गद्धी मृत्य है हमारे यहां के स्थानीय कराकारों द्वारा आप लोगों के समच लेकर आ रहे हैं एक गद्धी मृत्य अ कि अ हलो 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 है को सुजाता बादवाज का आप सभी को साधल परनाम और आज आए यहां पे मान्य अर्विन केजडिवाल जी का तेव भूमी हिमाचल परदेश डिस्टिक कांग्रा में स्वागत किया जाता है सिपी से बादल कांग्रा चंबा कमेटी के दवारा तो जैसे डिस्टिक कांग्रा जो है हिमाचल जो है शिप भूमी है तो क्यों ना शिप के पजनों से ही आज प्रस्तूति पेश की जाएं देस्ट बदलाए मेरा बूड़े सामिय रूप बदलाए हाँ देस्ट बदलाए मेरा बूड़े सामिय रूप बदलाए हाँ देस्ट बदलाए मेरा बूड़े सामिय रूप बदलाए हाँ देस्ट बदलाए मेरा बूड़े सामिय रूप बदलाए मेरा बूड़े सामिय रूप बदलाए हाँ पखलाज जोगी करा तुछ लूरा वो पुण तेरे अमातन ना तुहां पखलाज जोगी करा तुछ लूरा वो पुण तेरे अमा कने बापु हाँ अमा कने बापी मेरे घर दित गासा घर जाजो चलूरा बियाणा हाँ अमा कने बापी मेरे घर दित गासा घर जाजो चलूरा बियाणा हाँ कटिया हो लव घर बार तेरा जो गियाव कटिया हो लाव तेरा दियरा हाँ कटिया हो लव घर बार तेरा जो गियाव कटिया हो लाव तेरा दियरा हाँ उच्छ रखेला शारा राज जडाला तिछ शंब साना दियरा हाँ उच्छ रखेला शारा राज जडो लाव तिछ संब साना दियरा हाँ चंदे वो चंदे तिरे दूरू मेरे जोगिया वो बांका दिस बनाया चंदे वो चंदे तिरे दूरू मेरे जोगिया वो बांका दिस बनाया जानी वो गई अप छणी वो गई तुसे हो ले शिक्रार राजे हाँ जानी वो गई अप छणी वो गई वो तुसे हो ले शिक्रार राजे हाँ कर दो कर दो जता वो खलारी शीववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववव जलब पाई शिवसर परिमालाब धाका पाई वे रिगशारा हां दोस बदलाई मेर दोड़ सामिय रूप बदलाए हां दोस बदलाई मेर दोड़ सामिय रूप बदलाए हां धन्यवाद जोड़दार तालियों के बीच हिमानचल परदेश की एक खूबसूरत संस्कृती और आपका खत्म होता है इंतजार अब हमारे बीच में मंचबे मैं बुलाने जा रहा हूँ उस आवाज को जिसकी आवाज पर भुरा हिंदोस्तान आज उठ रहा है एक बदलाओ की बात जी हाँ जोड़दार तालियों के बीच हमारे बीच आरे है मान्यो अरुइंद के जिरिवाद इंकलो इंकलो अवाज आ रही है आप लोग इतनी देर से इतनी धूप में भरी दोपहरी में इंतजार कर रहे हैं मेरा मन गदगद हो गया आप सब लोगों को मैं धन्यवाद कहना चाता हूँ आप सब लोगों का तहे दिल से शुक्रियादा करना चाता हूँ शुरू करने के पहले मैं देख रहा हूँ उपर भी बहुत सारे लोग खड़े हैं और इधर भी उपर बहुत सारे लोग खड़े हैं चारो तरफ मैदान भी भरा पड़ा है और चारो तरफ सडकों के उपर लोग खड़े हैं सब लोग मिलके जोर से भारत माता का जैकारा लगाएंगे मुठी बंद करेंगे हाथ उपर करेंगे और जोर से बोलेंगे भारत माता की इनकलाब वन देख वन देख हिमाचल के कोने कोने से दूर दूर से आई हुए सबी भाईयों बहनों माताओं बुजुर्गों बच्चों आप सब लोगों को मेरा नमशकार सबको मेरा प्रणाम हिमाचल को हम लोग देव भूमी कहते हैं देवताओं का स्थान हैं सभी देवी देवताओं को सबको मेरा प्रणाम सबको मेरा नमशकार इतने खूबसूरत पहाड़ों को पेड़ों को नदियों को जड़ी बूटियों को फल फूलों को मेरा प्रणाम जब भगवान स्रिष्टी रच रहा था जब भगवान दुनिया बना रहा था तो पूरी दुनिया में उसने सबसे खुबसूरत जगे हिमाचल परदेश बनाई भगवान ने हिमाचल परदेश को दिल खोल के दिया देने में कोई कसर नी छोड़ी इतने सारे पहाड दिये नदियां दी जड़ी बूटियां दी फल फूल दिये पेड़ पौदे दिये इतने शांदार लोग दिये इतने अच्छे लोग दिये भगवान ने अपनी तरफ से हिमाचल परदेश को देने में कोई कसर नी छोड़ी लेकिन कॉंग्रेस और बीजेपी वालोंने भी घिमाचल परदेश को लूटने में कोई कसर नी छोड़ी गलतों नहीं कह रहा जी बीजेपी और कॉंग्रेस वालों ने भी लूटने में कोई कसर नहीं छोड़ी 30 साल तक 30 साल तक हिमाचल परदेश पे कॉंग्रेस ने राज किया 17 साल तक बीजेपी ने राज किया ये जंता की आवाज है आज आज हिमाचल परदेश में जितनी समस्याई है आज हिमाचल परदेश की जो हालत है वो इन दोनों पार्टियों के वज़े से है 30 साल कॉंग्रेस ने राज किया 17 साल बीजेपी ने राज किया मैं पिछले कुछ दिन से देख रहा हूं ये दोनों पार्टियां मिलके मेरे को खूब गाले आ दे रही है दोनों मिलके सारे नेता मिलके मेरे को केजरी वाल ये केजरी वाल वो केजरी में अरे मैंने थोड़ी लूट लिया इमाचल प्रदेश को लूट रहा लूट रहा तो तुम लोगों ने बताओ मेरा क्या कसूर है मेरा क्या कसूर है मैंने थोड़ी लूट लिया इमाचल प्रदेश को लूटा तो तुम लोगों ने दोनों पार्टियों ने मिलके लूट लिया और केजरी वाल को गालियां दे रहे हैं केजरी वाल ऐसा केजरी वाल वैसा नड़्दा साब को सुनो नड़्दा साल पूरे भाशन में मेरे को गालियां देते रहते हैं अनुराग धाकुर पूरे भाशन में मेरे को गालियां देते रहते हैं, कल बड़ा इंट्रेस्टिंग हुआ, जैराम धाकुर जी ने, मुख्य मंत्री हैं या के, जैराम धाकुर जी ने ट्वीट किया, कहते हैं केजरिवाल जी, हिमाचल में दिल्ली मॉडल नहीं चलेगा, द दिल्ली मॉडल का मतलब इमानदार सरकार, मैं आपसे बूचना चाहता हूँ, हिमाचल परदेश को इमानदार सरकार चाहिए नहीं चाहिए, हाद खड़े करके बताओ, दोनों हाद खड़े कर दो, जैराम ठाकुर जी कहते हैं, हिमाचल परदेश में इमानदार सरकार नहीं बन सकती, मैंने उनसे पूचा क्यों नहीं बन सकती जी, मैंने कहते हैं, हिमाचल परदेश में इमानदार सरकार नहीं बन सकती, मैंने का जी क्यों नहीं बन सकती, बोले जी हिमाचल परदेश की समाजिक और राजनेतिक परिस्थितियां लगें मैंने का बाइस अब परिस्थितियां लगनी है तुम्हारी नियत खराब है इनकी नियद खराब हैं इनकी नियद चोरि करने ये ये खेते हैं हमाचल प्रदेश में हिमानदार सरकार नहीं बन सकती बताओं क्यों नहीं हैं मैं चोटास आदमी हूं आम यह गंधी पॉलिटिक्स करते हैं गंधी राजनीती करते हैं ये लोग मेरे को राजनीती करनी नहीं आती मैं पक्का देश भक्तुर राश्ट्रवादी हूं चोबिस घंडे देश के लिए काम करता हूँ, देश के लिए जीता हूँ, और मेरी जान देश के लिए हाजे रहे, अन्ना अंदोलन करा था, अन्ना अंदोलन से निकलिवे लोग हैं हम लोग, ब्रश्टाचार के खिलाफ सबसे बड़ा अंदोलन करा था, दिल्ली के लोगों ने हमको एक मौक वादिया आज दिल्ली के अंदर हमने इतने काम कर दिये इतने काम कर दिये आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो दिल्ली गए हुए है जड़ा हद खड़े करके बताओ और कितने ऐसे जिनके दोस्त यार रिष्टेदार दिली में रहते हैं दिली में अबने स्कूल ठीक करे नहीं करे आद खड़े करके बता ना किसको पता है बाई साब इतने शांदार सरकारी स्कूल कर दिये जब से मैं अभी आया हूँ मेरे को कई लोग मिले बोले जी हिमाचल परदेश के सरकारी स्कूलों का इन्होंने बेडा गर्ग कर दिया कितने लोगों के बच्चे सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं हाथ खड़े करके बताना सरकारी स्कूल अच्छे हैं कि खराब है जैराम ठाकुर जी सुनो जरा सी बता दो सरकारी स्कूल खराब है जो जो कहते हैं खराब है हाथ खड़े करो यह टीवी कैमरे वाले जरा गुमा के दिखा दो जैराम ठाकुर जी अभी टीवी देख रहे होंगे वो देख लेंगे जिन जिन लोगों को लगता है जिन जिन लोगों को लगता है हिमाचल परदेश के सरकारी स्कूल खराब है हाथ खड़े कर दो दिल्ली में आओ दिल्ली में मैं हिमाचल परदेश की सारी जनता को मंत्रित करता हूं सब को इन्वाइट करता हूं जैरम थाकुर जी को भी इन्वाइट करता हूँ आप सब लोग आओ दिली हमारे सरकारी स्कूल देखो कितने शांदार बना दिये पहले जब हमारी सरकार बनी उसके पहले दिली के सरकारी स्कूलों का भी बुरा आल था कोई अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में बेजने को राजी नहीं था गरीब आदमी को मजबूरी में अपने बच्चों को सरकारी स्कूल बेजना पड़ता था पान साल में हमने इतने शांदार सरकारी स्कूल बना दिये इस साल दिल्ली के सरकारी स्कूलों के बोर्ड के पेपर के नतीजे 99.7% नतीजे आए हैं 99.7% और इन लोगों के दूसरी पार्टी वालों के सरकारे इनके नतीजे आते हैं किसी के 50% 40% 60% इस साल दिल्ली में चार लाख बच्चों ने चार लाख बच्चों ने अपने नाम प्राइवेट स्कूल से कटवा के सरकारी स्कूल में भर्ती करवाए हैं इतने शानदार सरकारी स्कूल हो गए क्या आप लोग चाहते हो हिमाचल परदेश के भी सरकारी स्कूल अच्छे होने चाहिए हैं होने चाहिए की नहीं होने चाहिए कौन सी पार्टी करेगी आम आदमी पार्टी केवल आम आदमी पार्टी को करना आता है पहले दिल्ली में प्राइवेट स्कूल वाले पहले दिल्ली में प्राइवेट स्कूल वालों ने गुंडा गर्दी मचा रखी थी जब मर जी फीस बढ़ा देते थे जब मर जी लाइबरेरी फीस डवलपमेंट फीस पिकनिक फीस फलानी फीस धिमकी फीस सारी बंद कर दी साथ साल से दिल्ली में प्राइवेट स्कूल वालों को फीस नही बढ़ाने दी हम लोगों ने हिमाचल परदेश में होना चाहिए नहीं होना चाहिए दिल्ली में हम लोगों ने सरकारी अस्पताल शांदार कर दिये पहले सरकारी अस्पतालों का बुरा हाल था सरकारी अस्पताल शांदार कर दिये जगे जगे मोहला क्लिनिक बना दिये दिल्ली में दो करोड लोग रहते हैं हर आदमी को पूरा इलाज फ्री दे रहे हैं दवाईयां भी फ्री, टेस्ट भी फ्री, सब कुछ फ्री आपके घर में अगर किसी का किडिनी ट्रांस्प्लांट होना है लिवर ट्रांस्प्लांट होना है, 40 लाग, 50 लाग का भी खर्चाएगा आपको चिंता करने की जुरूरत नहीं सारा खर्चा सरकार देती है हिमाचल परदेश में होना चाहिए नहीं होना चाहिए केवल आम आदमी पार्टी कर सकती है केवला हम आदमी पार्टी कर सकती है और सबसे बड़ी बात दिल्ली के अंदर हमने घूस खोरी रिश्वत खोरी ब्रश्टाचार जीरो कर दिया खतम कर दिया हम लोगों ने आप लोग सरकारी दफ्तर में जाते हो काम कराने के लिए मेरे को पता चला कई कई किलोमीटर तक जाना पड़ता है सरकारी दफ्तर में दिल्ली में हमने इंत्जाम कर दिया एक फोन लंबर दे दिया 1076 इस नंबर पे कॉल करो कॉल करके बोलो मेरे को जाती प्रमान पत्र बनाना है मेरे को राशन काड बनाना है मेरे को पिजली का कनेक्शन चाहिए बाए-स-ब सरकारी दפ्तर से कोई अफसर आपके घर आता है और आपके घर आके आके आपका काम करके जाता है आपको दिफ्तर जाने की कोई जरूर दनिया इस पूरी दुनिया में केवल दिल्ली में ऐसा हो रहा है हिमाचल परदेश में होना चीए है 하ज ही हम दिली के होना चीए हम दिल्ली के लोगों को फ्री में तीर थ्यात्रा करवा के ला रहे हैं आयो ध्याजी लेके जा रहे हैं जब पूरी की पूरी जा रही है दिल्ली जा रही है दिल्ली वालों की दर्शन करने के लिए आद खड़े करो के वलाम आदमी पार्टी करा सकती है यह दूसर ब्रश्टाचार खतम कर दिया नहीं कर दिया व्रश्टाचार खतम हो गया विजली 300 यूनिट मुफ्त कर दी जी नौकरी 25,000 सरकारी नौकरी निकाली है पंजाब के अंदर 25,000 दिल्ली में मैंने पांच साल में दिल्ली में 12,000,000 बच्चों को नौकरी दिलाए हैं जैराम ठाकुर ने मेरे को पता चला एक भी नोकरी नी दी एक भी नोकरी नी दी इन बीजेपी वालों ने मैंने पांच साल में बारा लाख नोकरी दी और अगले पांच साल में बीस लाख नोकरी देने का मैंने वादा किया है अभी जैराम जी को पता चला मैं कांगडा आने वाला हूं मेरे आने के पहले उन्होंने एलान करा सवासो यूनिट बिजली फ्री करेंगे बोले सवासो यूनिट बिजली फ्री करेंगे मैंने का बही अगर सवासो यूनिट बिजली फ्री करोगे इमाचल में तो मध्यपरदेश में भी तुम्हारी सरकार है वहां भी करो गुजरात में सरकार है वहां भी करो हर्याना में सरकार भावी करो तो मोदी जी का फोन आया जैरम के पास खबरदार जो तुभारा बिजली फ्री करने की बात कही तो अमिच्छा का फोन आया इसके पास बोला खबरदार जो तो कहता है जी चुनाब चुनाब तक रहने दो नो चुनाब के बाद बंद कर दूगा कोई फिड्री नहीं करूंगा ведजांब उरा था पेपर हो रहा था इक उसमें बच्चे बैटगे पेपर दे रहे थे हॉल में सारे बच्चे बैठे थे, उन बच्चों के बीच में केजरीवाल भी बैठा था, वो भी पेपर दे रहा था, वहाँ जैराम ठाकुर बैठा था, वो भी पेपर दे रहा था, केजरीवाल आगे बैठा था, जैराम ठाकुर पीछे बैठा था, जैराम ठाकुर नकल मार रहा था केज केंजरिवाल के पेपर में से केजरिवाल ने लिखा डिलिमें 300 यíूनिट बिजरी मुफ्त करेंगे जैराम धाकुर ने लिखा हमाचल परदेश में सवासो यूनिट को प्रीकर रहां तो वो कहते हैं नकल करने के लिए भी अकल चाहिए नकल करने के लिए भी अकल चाहिए यह अपनी अकल का इस्तेमाल नहीं करते आपको नकल करने वाले चाहिए कि अकल वाले चाहिए है आज हिमाचल परदेश में सारी जंता क्या रही है कि इन दोनों पार्टियों को देख लिया दोनों ने हिमाचल को लूटा अब एक मौका तो बनता है जी तीसरी पार्टि को देने का बनता है कि नहीं बनता आज इस मंच से मैं बीजेपी कॉंग्रेस दूसरी पार्टियां जितनी भी हैं हिमाचल परदेश की उन सारी पार्टियों में भी कुछ अच्छे लोग भी हैं सारे खराब नहीं हैं कुछ अच्छे लोग भी हैं वो बिचारे बड़ी घुटन महसूस कर रहे हैं अब हिमाचल परदेश को नया हिमाचल परदेश बनाने का टाइम आ गया हिमाचल परदेश बदलने का टाइम आ गया बीजेपी कॉंग्रेस में जितने अच्छे लोग हैं मैं उन सब को अपील करना चाहता हूं अपने अपनी पार्टियां छोड़ दो सारे जने आम आदमी पार्टि में में आ जाओ मिलके हिमाचल परदेश बनाएंगे हिमाचल परदेश के लोग बहुत अच्छी है जंता बहुत अच्छी है लोग इमानदार हैं मेहनत कश हैं सीधे साधी हैं यह नेता खराब है यह पार्टिया खराब है इन्होंने लूट लेया हिमाचल परदेश को जैसे दिल आरे जने आम आदमी को नेता बना हो आम आदमी को सरकार दो मेरे को स्कूल बनाने आते हैं मेरे को अस्पिताल बनाने आते हैं मेरे को सडके बनानी आती है मेरे को बिजली देनी आती है मेरे को नौकरी देनी आती है मेरे रोजगार देने आते हैं मेरे को पॉलिटिक्स करनी नहीं आती पॉलिटिक्स चाहिए तो इनके पास चले जाना और विकास चाहिए तो मेरे पास आ जाना मैं पड़ा लिखा आदमी हूँ, इमानदार आदमी हूँ, देश भक्त आदमी हूँ, आम आदमी पार्टी देश भक्तों की पार्टी है, कटर इमानदार पार्टी है, कटर देश भक्त पार्टी है, अच्छी पार्टी है, शरीफों की पार्टी है, इनकी तरह नहीं है, सब लोग इस बार मिल जाओ और जैसे पंजाब और दिली के लोगों ने सत्ता पलट दी आम आदमी के हाथ में सत्ता दे दी इस बार हिमाचल परदेश के लोग भी एक मौका एक मौका दे दो हमको तीस साल आपने कॉंग्रेस को दिये सत्रा साल आपने बीजे पिको दिये आपसे बस पांच साल मांग रहा हूँ मैं पांच साल दे दो मेरे को बस एक बार पांच साल दे दो अगर काम नहीं करूँ अगली बार वोट मत देना और अगली बार मैं वोट मांगने नहीं आउंगा एक मौका दे दो अगली बार मेरा काम वोट मांगेगा दिल्ली में अभी चुना हुए दो साल पहले दिल्ली में मैंने दिल्ली वालो को यही कह था मैंने का दिल्ली वालो अगर मैंने पांच साल काम किया तो मेरे को वोट देना अगर आपको लगे तो वोट मत देना दिली वालों ने सतर में से बासट सीट दे दी मेरे को हिमाचल परदेश में भी एक मौका दे दो पांच साल का अगली बार आखे आपको यही कहूँगा अगर मैंने काम नहीं किया तो वोट मत देना काम किया तो वोट देना दोस्तों ये लोग चारो तरफ चर्चा है मेरे को मेरे लोगों ने बताया है कि हिमाचल परदेश और गुजरात दोनों में डरे हुएं ये बुरी तरह से आम आदमी पार्टी से अरे आम आदमी पार्टी से क्या डरे हुएं हम तो छोटे लोग हैं ये आप से डरे हुएं जंता से डरे हुएं इन्होंने तेया किया है हिमाचल पर्देश और गुजरात के चुनाव ये जल्दी कराएंगे सुनरे आप लोग भी मैंने सुनाई ये चुनाव जल्दी कराएंगे चिंता ना करो सारे जने कठे हो जाओ ये जून में कराएं जुलाई में कराएं जुलाई में कराएं इस बार सत्ता आमाद में के हाथ में आने चाहिए भारत मता की इनकलाब धन्यवाद इस उत्सा के लिए और मैं मंच पे बुलाने जा रहा हूं ही मांच प्रदेश के चुनापर भारी वदिली सरकार के स्वास्थ्य मंतरी मानिया सत्पाल मानिस तिंदर जैन जी को आएं मंच पे और अपना संदेश देवर मानिया के दिरिवाल जी का अभार जताएं कि देव भूमी कोन का संदेश मिला और बजलाओ की अब लहर चलेगी भारत माता की मैं देव भूमी हिमाचल में कांगडा के अंदर जो हमारी जनसबा हुरी है उसमें आयोए सबी हिमाचल वाशियों का बहुत भूध धन्यवाद करता हूँ कि इतनी बड़ी संख्या में चंबी मैदान में आज जो लोग आए उनका बहुत-बहुत धन्यवाद बंच पर हिमाचल के हमारे सारे लीडर्स लोग बैठे हैं उनका भी मैं बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने इसमें बड़े संक्या में पार्टी स्पिट किया और खास तोर से आमादी पार्टी के संयोजक और दिली के मुख्य मंत्री श्री अरविंद केजरीवाल जी आज चंबी ग्राउंड में आए मैं उनका खास तोर से धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने आकर जन्ता को संबोदित किया जन्ता मैं एक चीज बरूर जरूर कहना चाहूंगा चंबी मैदान के बारे में पूछा जा रहा था कि बई चंबी मैदान के अंदर मीटिंग करने की हिम्मत सभी पार्टी है करनी पाती है और केजरीवाल उसका नाम है जो हर चैलेंज को स्विकार करते हैं और आज चंबी मैदान के अंदर जो संख्या है जो संख्यादे है उसको देख के सब लोग कह सकते हैं कि अब हिमाचल के अंदर आमादी पार्टी आने वाली है धन्यवाद जैन जैभरत